नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जयराम महतो डुमरी के अलावा बेरमो से भी लड़ेंगे चुनाव, चौहत्तर प्रत्याशी की घोषणा। Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा जेएलकेएम के केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो बेरमो से भी चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने प्रत्याशियों की सूची जारी की है। इसके पूर्व वह डुमरी से भी नामांकन कर चुके हैं। हाल ही में उनकी पार्टी में शामिल हुए गोमियो के गुणानंद महतो को टिकट नहीं दिया गया है। उनकी जगह पर अमरेश महतो को टिकट दिया गया। वहीं रांची सीट में प्रत्याशी बदला गया है। पूर्व में प्रेम नायक को दिया गया था, अब उनकी जगह राजकिशोर महतो को प्रत्याशी बनाया गया। जेएलकेएम द्वारा अब तक चौहत्तर सीटों पर प्रत्याशी दिए गए हैं। बता दें बेरमो में जयराम कुमार महतो, चंदर कियारी से अर्जुन रजवार, खिजरी से सरिता तिर्की और गोमिया से अमरेश महतो को टिकट दिया गया। वहीं सारठ से अजहर अंसारी और जामा से देविन मुर्मू और मांडू से बिहारी महतो और शिकारीपाड़ा से अविनाश हेम्ब्रम, जबकि रांची से राजकिशोर महतो को टिकट दिया गया है। Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा की ओर से अब तक चौहत्तर विधानसभा सीटों के लिए प्रत्याशी की घोषणा कर दी गई है। शुक्रवार को नौ विधानसभा सीटों के लिए प्रत्याशी घोषित किए गए। इनमें केंद्रीय अध्यक्ष जयराम कुमार महतो बेरमो से विधानसभा का चुनाव लड़ेंगे। Jharkhand में कुल इक्यासी विधानसभा सीटें हैं। तूफान दाना ने किसानों की बढ़ाई चिंता, फसलों को नुकसान की संभावना। बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाती तूफान दाना का असर शुक्रवार को Jharkhand में दिखा है। इसे किसानों में बेचैनी सताने लगी है, क्योंकि खेतों में तैयार धान की फसल को ज़्यादा नुकसान होने की संभावना है। जो लंबे धान है वह तेज हवा बहने से सीधे जमीन पर गिर जा रहे हैं। तेज बारिश होने से खेतों में जल जमाव हो जाएगा। झुके हुए धान में पानी पड़ने से धान सड़ने लगेगा। इसके अलावा खेतों में लगी बोदी, आलू, मटर, मूली और टमाटर के पौधे भी क्षतिग्रस्त हो जाएंगे, यानी किसानों को दोहरे नुकसान का सामना करना पड़ेगा। बता दें, किसान ने बताया है कि तेज बारिश होने से फसल को नुकसान होने की संभावना है। खेतों में पानी का जमाव रहने से खेतों में सब्जियों के पैदावार कम होंगे। साग सब्जी बेचने वाला ने बताया है कि चक्रवाती तूफान से किसानों को भारी नुकसान सहना पड़ेगा। चुनाव को लेकर डीजीपी ने पांच राज्यों के पुलिस अधिकारियों के साथ की बैठक। विधानसभा चुनाव को लेकर डीजीपी अजय कुमार सिंह ने पांच राज्यों के पुलिस अधिकारियों के साथ शुक्रवार को बैठक की है। बैठक में बिहार, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश के पुलिस अधिकारी शामिल हुए। यह बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आयोजित की गई थी। इस बैठक में मुख्य रूप से खुफिया जानकारी को सही समय पर साझा करने की सहमति बनी है। वहीं वामपंथी उग्रवाद को लेकर की जा रही कार्रवाई, सीमावर्ती क्षेत्रों में उत्पन्न होने वाली समस्याओं पर आपसी सहयोग, अवैध शराब, नशीले पदार्थ की तस्करी एवं नकदी की अवैध आवाजाही पर प्रभावी रोकथाम, सीमावर्ती क्षेत्रों में नक्सलियों और अपराधी तत्वों की गतिविधियों पर नकेल कसने और सभी स्तरों पर अंतर्राज्यीय समन्वय बैठक के लिए तंत्र की कार्य योजना पर चर्चा की गई है।
बता दें, डीजीपी अजय कुमार ने ओडिशा, छत्तीसगढ़, बिहार, पश्चिम बंगाल एवं उत्तर प्रदेश के पदाधिकारियों को संबोधित करते हुए सीमा क्षेत्र पर उग्रवादियों के भ्रमण और अन्य संदिग्ध गतिविधियों को अपने आसपास के थाना क्षेत्र से साझा करने एवं सूचना तंत्र को और मजबूत करने के लिए सुझाव दिए हैं। सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा, जनता दोबारा बनाएंगे Hemant Soren की सरकार। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि चुनाव की तैयारी हो गई है। नामांकन की प्रक्रिया कल बड़ी संख्या में हुई। इसमें लोगों के बीच एक अलग ही उत्साह देखने को मिला। पूरा का पूरा Jharkhand अपने जनप्रतिनिधियों को चुनने में आतुर था। वह शुक्रवार को हरमू स्थित पार्टी कार्यालय में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि साहेबगंज से शुरू किया और पश्चिमी सिंहभूम तक गए। भारतीय जनता पार्टी द्वारा भ्रम पैदा करने का काम किया गया। यहाँ राजनीतिक घुसपैठ हुआ है। जब यहाँ केंद्रीय मंत्री और दूसरे राज्य के सीएम विफल हो गए तो लगाम कसने वाली संस्था ईडी को आगे कर दिया गया। 2019 से Hemant Soren की सरकार आई। हम लोग महामारी से जूझते रहे। राज्य सरकार के कार्यों को रोकने के लिए कार्य हुए। हमारे प्रिय राज्य मंत्री रहे, उस परिवार को तरह तरह की परेशानी में डाला गया। कल साहेबगंज में नामांकन हुआ, वहां भी बिना तथ्य की कार्रवाई हुई है। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव हार गई है, इसलिए अब उनका एक ही कार्य है, विधानसभा चुनाव को कैसे प्रभावित करे। जेएमएम के मिथिलेश ठाकुर का नामांकन रद्द करने की मांग। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के नेता और Hemant Soren की कैबिनेट में मंत्री रहे मिथिलेश ठाकुर का नामांकन रद्द करने की मांग उठी है। निर्वाचन आयोग से भी उनकी शिकायत की गई है। आखिर क्या है उस वीडियो में जो चुनाव आयोग को सौंपी गई? बता दें, भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव आयोग में गढ़वा विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे झामुमो उम्मीदवार मिथिलेश ठाकुर पर गंभीर आरोप लगाए हैं। भाजपा के विधि प्रकोष्ठ के संयोजक सुधीर श्रीवास्तव ने Jharkhand सरकार के मंत्री पर आचार संहिता का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है। भाजपा ने कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा के उम्मीदवार मिथिलेश ठाकुर के करीबी गांव-गांव में जाकर खुलेआम शराब, कपड़ा, साड़ी और घड़ी बांट रहे हैं। लोगों के बीच इन चीज़ों का वितरण किया जा रहा है और उनसे अपील की जा रही है कि वे झामुमो के पक्ष में मतदान करें। सीएम हेमंत से अधिक धनवान हैं उनकी पत्नी कल्पना सोरेन। राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren से अधिक धनवान उनकी पत्नी कल्पना सोरेन है। गुरुवार को अपर समाहर्ता के कार्यालय में नामांकन प्रपत्र में समर्पित शपथ पत्र के अनुसार Hemant Soren ने वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अपनी संपत्ति बाईस लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ तीस दिखाई है, जबकि इसी शपथ पत्र के अनुसार उनकी पत्नी कल्पना सोरेन के पास इकहत्तर लाख नब्बे हज़ार छः सौ सत्तर रुपये हैं। वहीं शपथ पत्र के अनुसार मुख्यमंत्री के ऊपर चार मामले दर्ज हैं, जिनमें एक आदित्यपुर पुलिस स्टेशन तथा दो रांची के अलग अलग थानों में दर्ज हैं। सीएम के पास नगद में पैंतालीस हज़ार है, जबकि उनकी पत्नी के पास दो लाख पाँच हज़ार रुपये नगद हैं, जबकि मुख्यमंत्री के दो अलग अलग खाते में चौहत्तर लाख अट्ठाईस हज़ार छः सौ छिहत्तर रुपये जमा है, जबकि उनकी पत्नी के अलग अलग बैंक खातों में मिलाकर इक्यासी लाख इकतीस हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये व उनके पुत्र के बैंक खाते में चौदह हज़ार आठ सौ बारह रुपये दो अलग अलग पुत्र के खाते में जमा हैं।
महेंद्र सिंह धोनी Jharkhand के वोटरों को करेंगे जागरूक। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि मशहूर क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी Jharkhand विधानसभा चुनाव में चुनाव आयोग के जागरूकता कार्यक्रम स्वीप का हिस्सा बनेंगे। इस आशय का पत्र उन्होंने निर्वाचन आयोग को दिया है। निर्वाचन आयोग उनकी तस्वीर का उपयोग स्वीप के कार्यक्रमों में करेगा। अधिक से अधिक मतदाताओं को मतदान के लिए प्रेरित करने वाले उनकी अपील का उपयोग मतदान प्रतिशत बढ़ाने में किया जाएगा। वे शुक्रवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में प्रेस वार्ता को संबोधित कर रहे थे। कांग्रेस में टिकट बिक्री की रही है परंपरा हिमंता। बरही से कांग्रेस के पूर्व नेता व विधायक उमा शंकर अकेला के दो करोड़ रुपए लेकर टिकट देने के आरोप वाले बयान पर असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। शुक्रवार को उन्होंने कहा है कि मैं भी एक समय कांग्रेस में था। कांग्रेस में अगर एक स्टेट में सौ सीट होता है तो बीस सीट बिकता है। यह उनकी पुरानी परंपरा है। उमाशंकर अकेला जी ने जो बताया वह कोई नई बात नहीं है। हर राज्य में हम लोग देखते हैं कि कांग्रेस 20 प्रतिशत सीट बेचती है। मीर साहब पर कोई व्यक्तिगत आरोप लगाने से कोई फायदा नहीं है। यह कांग्रेस का सिस्टम है कि वे 20 प्रतिशत सीट बेच देते हैं। रांची में बागी उम्मीदवार वाले सवाल पर उन्होंने कहा है कि हर कोई चाहता है कि वह चुनाव लड़े और इसी को देखते हुए उनके द्वारा नामांकन भी की जाती है। रांची यूनिवर्सिटी में दो सौ निन्यानवे पदों पर भर्ती। Jharkhand में सरकारी नौकरी की तलाश में है तो बता दें कि Jharkhand के सुप्रसिद्ध रांची यूनिवर्सिटी में दो सौ निन्यानवे पदों पर फैकल्टी के लिए भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए नेट क्वालिफाइड लोग आवेदन कर सकते हैं। बता दें, इस भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों के पास संबंधित विषय में मास्टर की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा उम्मीदवारों का यूजीसी नेट या सीएसआईआर नेट क्वालिफाइड होना अनिवार्य है। इसके बाद अगर आप भविष्य में असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर प्रमोट होना चाहते हैं तो आपके पास पीएचडी की डिग्री भी होनी चाहिए। इस भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए सामान्य ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वर्ग के लोगों को एक हज़ार रुपये आवेदन शुल्क भुगतान करना होगा। वहीं एससी एसटी वर्ग के लोगों को पाँच सौ रुपये का आवेदन फीस देना है। जयराम महतो चार बैंक अकाउंट के मालिक, चौदह मुकदमा दर्ज। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा के पार्टी अध्यक्ष गुरुवार को डुमरी विधानसभा सीट से अपना नामांकन दाखिल किया है। उभरते हुए युवा नेता जयराम महतो की फैन फॉलोअर काफ़ी अधिक है और हर कोई उनके बारे में जानने के लिए इच्छुक है। बता दें, नियमानुसार अपने नामांकन में उन्होंने अन्य जानकारी के साथ साथ संपत्ति का भी ब्यौरा दिया है। जयराम महतो द्वारा चुनाव आयोग को दिए गए ब्यौरा में बताया गया है कि उनके पास नगद में मात्र अड़तीस हज़ार रुपये है, जबकि भारतीय स्टेट बैंक के तीन खाते में क्रमशः नब्बे रुपये, दो सौ एक रुपये और पाँच हज़ार रुपये और बैंक ऑफ इंडिया में बारह हज़ार छः सौ चौहत्तर रुपये जमा हैं।
बीजेपी के 40 स्टार प्रचारक की सूची जारी। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के पहले चरण की तैंतालीस सीटों पर नामांकन खत्म होते ही भारतीय जनता पार्टी ने अपने 40 स्टार प्रचारकों की लिस्ट जारी कर दी है। बीजेपी के स्टार प्रचारकों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के अलावा Jharkhand भाजपा के चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान, उप प्रभारी हिमंता बिस्वा शर्मा भी शामिल हैं। बता दें, भाजपा ने बड़ी संख्या में Jharkhand के नेताओं को भी स्टार प्रचारक का दर्जा दिया है। इसमें कोल्हान टाइगर चंपई सोरेन, Jharkhand मुक्ति मोर्चा सुप्रीमो शिबू सोरेन की बड़ी बहू सीता सोरेन और घूरन राम शामिल हैं। बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, अमर कुमार बाउरी, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, रविंद्र कुमार राय, अन्नपूर्णा देवी, संजय सेठ सहित 40 स्टार प्रचारकों की पूरी लिस्ट जारी है। जेएमएम की पांचवी लिस्ट जारी, जामा से लुइस मरांडी को उतारा। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के लिए झामुमो ने शुक्रवार को पांचवी सूची जारी की है। सीएम Hemant Soren की भाभी सीता सोरेन की विधानसभा सीट रही जामा से Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने इस बार लुइस मरांडी को प्रत्याशी बनाया है। वे जामा विधानसभा सीट से चुनाव लड़ेंगी। सीता सोरेन ने झामुमो की जगह अब बीजेपी का दामन थाम लिया है। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने हाल ही में बीजेपी से झामुमो का दामन थामने वाले लुइस मरांडी को जामा विधानसभा सीट से उम्मीदवार घोषित कर दिया है। अनुसूचित जनजाति के सुरक्षित इस सीट से लुइस मरांडी बतौर झामुमो प्रत्याशी विधानसभा चुनाव लड़ेंगी। पार्टी के केंद्रीय महासचिव विनोद कुमार पांडे के हस्ताक्षर से जामा सीट से झामुमो प्रत्याशी की घोषणा की गई है। चंपाई सोरेन ने किया नामांकन, बीजेपी को वोट करने की अपील। Jharkhand की सरायकेला विधानसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी के रूप में पूर्व सीएम चंपाई सोरेन ने शुक्रवार को नामांकन दाखिल किया है। उन्होंने Jharkhand में सत्ता परिवर्तन के लिए बीजेपी को वोट करने की अपील की है। नामांकन दाखिल करने से पहले उन्होंने मां पिता को नमन किया। इसके बाद अपने पैतृक गांव जिलिंग गोड्डा के जाहेर थाना में माथा टेका। इसके बाद पर्चा भरने के लिए रवाना हुए। बता दें, सरायकेला विधानसभा सीट से नामांकन दाखिल करने के लिए जाने से पहले चंपाई सोरेन ने शुक्रवार की सुबह अपने माता पिता का आशीर्वाद लिया था। पूर्व सीएम मधु कोड़ा को एससी से झटका, नहीं लड़ सकेंगे चुनाव। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले पूर्व सीएम मधु कोड़ा को एससी से बड़ा झटका मिला है। मधु कोड़ा Jharkhand विधानसभा चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। बता दें कि शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट ने सजा पर रोक लगाने की मांग वाली याचिका खारिज कर दी है। न्यायाधीश जस्टिस संजीव खन्ना, जस्टिस संजय कुमार और जस्टिस आर महादेवन की बेंच में इस याचिका पर सुनवाई हुई है। गौरतलब हो कि दिल्ली हाईकोर्ट की एकल पीठ ने मधु कोड़ा की याचिका को इसलिए खारिज कर दिया था कि याचिकाकर्ता सिर्फ केवल इस आधार पर फैसले पर रोक लगाना चाह रहे हैं कि वह चुनाव लड़ सके, जो उचित नहीं है। इस मामले में ऐसा लग रहा है कि वह दोषी हैं, इसलिए निचली अदालत के फैसले पर रोक लगाने का कोई ठोस कारण नहीं है।
चंपाई सोरेन ने आदिवासियों के लिए किया बड़ा ऐलान। घाटशिला और बहरागोड़ा के भाजपा प्रत्याशी बाबूलाल और डॉक्टर दिनेशानंद गोस्वामी ने गुरुवार को नामांकन दाखिल किया है। नामांकन के बाद घाटशिला के पावड़ा में आयोजित सभा को संबोधित करते हुए चंपाई सोरेन ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि हो भाषा को आठवीं अनुसूची में शामिल कराया जाएगा। पूर्व मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि आदिवासी मूलवासी संताल परगना और Jharkhand को बचाना है तो भाजपा को लाना ही होगा। संताल परगना में घुसपैठियों के सवाल पर झामुमो चुप है। भाजपा सत्ता में आई तो आदिवासियों और मूलवासियों की मांगें पूरी होगी, भ्रष्टाचार भी दूर होगा। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने कहा है कि भाजपा की सरकार ने ओलचिकी लिपि को आठवीं अनुसूची में शामिल किया, अब हो भाषा को आठवीं अनुसूची में दर्जा मिलेगा। भाजपा ने आदिवासियों को सम्मान दिया है, पर कांग्रेसियों ने गोली चलाने का काम किया है। आदिवासी महिला द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाया गया। आज बांग्लादेशी घुसपैठिए आदिवासियों की जमीन लूट रहे हैं। गिरिडीह में दो व्यापारियों के ठिकानों पर इनकम टैक्स की रेड। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए जारी नामांकन के बीच गिरिडीह जिले में दो व्यापारियों के ठिकानों पर इनकम टैक्स की रेड पड़ी है। इनमें से एक बिजनेसमैन का नाम मनीष वर्णवाल है, वह शारदा बुक के मालिक हैं। शुक्रवार को सुबह सुबह गिरिडीह जिले के बरगंडा स्थित शारदा बुक के मनीष वर्णवाल और शैलपुत्री कंपनी के आवास में इनकम टैक्स की टीम ने छापेमारी के लिए पहुँच गई। इनकम टैक्स विभाग के अधिकारी कई वाहनों में सवार होकर आए हैं। बता दें, सुबह छह बजे से ही अधिकारियों की टीम ने दोनों के आवास पर पहुंचकर छापेमारी शुरू कर दी। दोनों व्यापारियों के आवास में किसी को दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, न ही अंदर से न ही किसी को बाहर जाने की अनुमति है। शिक्षक नियुक्ति मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत ने स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2016 के स्टेट मेरिट लिस्ट को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई की है। इस दौरान प्रार्थी व प्रतिवादी का पक्ष सुना। मामले में आदेश के आलोक में शपथ पत्र दायर नहीं किए जाने पर अदालत ने नाराजगी जताई। अदालत ने स्टेट मेरिट लिस्ट पर प्रार्थियों की आपत्ति पर सुनवाई की। अदालत ने राज्य सरकार व Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग को स्पेसिफिक शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया। अदालत ने पूछा है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के पहले और बाद में कितने स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति की गई और उनकी नियुक्ति की तिथि क्या है। सुप्रीम कोर्ट ने कितने शिक्षकों की नियुक्ति को सुरक्षित रखा था, जिन अभ्यर्थियों की नियुक्ति हुई है वह किस कोटे के हैं और उनकी नियुक्ति की तिथि क्या है। वहीं वर्ष 2016 के विज्ञापन के कुल कितने पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति होनी थी और कितने पद रिक्त रह गए हैं, विस्तृत शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया है। आपस में भिड़ा गठबंधन, राजद ने विश्रामपुर से उतारा उम्मीदवार। Jharkhand में इंडिया के घटक दलों में पूरी तरह चुनावी तालमेल धरातल पर नहीं उतर पाया है। इन दलों ने चार सीटों पर एक दूसरे के विरुद्ध भी प्रत्याशी उतार दिए हैं। गठबंधन में विश्रामपुर सीट राजद के हिस्से में आई थी। कांग्रेस ने भी यहां से सुधीर कुमार चंद्रवंशी को अपना प्रत्याशी बना दिया।
इससे नाराज राजद ने कांग्रेस कोटे की छतरपुर सीट पर भी अपना प्रत्याशी दे दिया है। यहां से राजद ने विजय राम को उतारा। यहां से पूर्व मंत्री राधा कृष्ण किशोर कांग्रेस के प्रत्याशी हैं। वहीं कुछ ऐसी स्थिति भाकपा माले और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के हिस्से वाली सीटों पर भी पैदा हुई है। बता दें, धनबाद सीट पर भाकपा माले ने राजकुमार यादव को टिकट दिया है, जबकि मोर्चा ने यहां से निजामुद्दीन अंसारी को प्रत्याशी बनाया है। बसंत सोरेन करोड़ों की संपत्ति के मालिक। मुख्यमंत्री Hemant Soren के भाई बसंत सोरेन ने गुरुवार को झामुमो प्रत्याशी के तौर पर गुरुवार को दुमका विधानसभा क्षेत्र से नामांकन पर्चा दाखिल किया है। वे फिलहाल दुमका से ही विधायक हैं। उन्होंने अपने हल्फनामे में चल एवं अचल संपत्तियों की घोषणा की है, जिसके मुताबिक वह करोड़ों के मालिक हैं, जिसमें चल व अचल संपत्तियां शामिल हैं। बसंत सोरेन ने वित्तीय वर्ष 2023-24 में एक करोड़ नब्बे लाख छत्तीस हज़ार एक सौ दस रुपये और उनकी पत्नी हेमलता सोरेन ने चार लाख नवासी हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये का आयकर रिटर्न दाखिल किया है। बसंत पर कोई भी आपराधिक मामला दर्ज नहीं है। बता दें, बसंत के पास कैश इन हैंड पाँच लाख संतावन हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये और उनकी पत्नी के पास तीन लाख पैंतालीस हज़ार रुपये है। विरंची नारायण ने बोकारो से भरा नामांकन। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए बोकारो सीट से लगातार तीन बार भाजपा का टिकट मिलने के बाद बोकारो विधायक विरंची नारायण ने शुक्रवार को चास अनुमंडल कार्यालय में अनुमंडल पदाधिकारी के समक्ष अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। इस दौरान उनके साथ भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी मौजूद रहे। नामांकन पत्र भरने के बाद मीडिया से बात करते हुए विधायक विरंची नारायण ने कहा है कि मैंने जो वादा किया था उस वादे पर मैं खरा उतरा हूं। जो काम अधूरा बचा है उसे भी पूरा करने का काम करूंगा। उन्होंने कहा है कि पूरे राज्य में बोकारो विधानसभा नंबर वन विधानसभा बनेगा और रांची की तरह बोकारो में भी लोगों को सुविधा मिलेगी। कांग्रेस के प्रत्याशी घोषणा में हो रही विलंब पर कहा है कि कांग्रेस समझा नहीं पा रही है कि अपने जमानत कैसे बचाए। राज्यपाल संतोष गंगवार ने डीएवी स्कूल गुमला के छात्रों को किया सम्मानित। Jharkhand के राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार शुक्रवार को डीएवी पब्लिक स्कूल गुमला के विद्यार्थियों की रचनात्मक प्रतिभा को प्रोत्साहित करते हुए उन्हें प्रशस्ति पत्र प्रदान कर सम्मानित किया है। राज्यपाल ने विद्यार्थियों को प्रेरित करते हुए कहा है कि वे अपने जीवन में उत्कृष्ट प्रदर्शन करें और एक जिम्मेदार नागरिक बने, जिससे समाज के साथ साथ राज्य और राष्ट्र भी उन पर गर्व कर सके। यह उल्लेखनीय है कि DAV school public school Gumla के इन विद्यार्थियों द्वारा कारगिल विजय दिवस के उपलक्ष्य में लद्दाख के माननीय उपराज्यपाल को पेंटिंग भेजा गया था। गिरिडीह से मवेशी से लदा ट्रक जब्त। गिरिडीह एसपी डॉक्टर विमल कुमार के निर्देश पर जिला पुलिस पशुओं की तस्करी के खिलाफ लगातार अभियान चला रही है। एसडीपीओ सुमित प्रसाद के नेतृत्व में निमिया घाट थाना पुलिस ने एनएच उन्नीस पर चरकी टोंगरी के पास छापेमारी कर मवेशी से लदे ट्रक संख्या बी आर तीन जी ए उनसठ पैंसठ को जब्त कर लिया है। बता दें, ट्रक पर आठ गाय, दो बछड़े, दस भैंस व नौ भैंस के बच्चे ठूस कर लदे हुए थे। तस्कर उन्हें पश्चिम बंगाल की ओर ले जा रहे थे। पुलिस ने सभी पशुओं को मुक्त कराते हुए स्थानीय गौशाला को सौंप दिया है।
मतदान कर्मियों को दिए जा रहे प्रशिक्षण का सीईओ ने किया निरीक्षण। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी Jharkhand के रवि कुमार शुक्रवार को Gandhi plus two high school पहुँचे। वहां सीईओ रवि ने विधानसभा निर्वाचन के निमित्त मतदान कर्मियों को दिए जा रहे प्रशिक्षण का निरीक्षण किया है। इस दौरान के रवि ने प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे कर्मियों के साथ बैठक कर मास्टर ट्रेनर द्वारा दिए जा रहे प्रशिक्षण को बारीकी से सुना। उन्होंने उपस्थित सभी पदाधिकारी और मतदान कर्मियों को मतदान के दौरान हो रही गलतियों के बारे में विस्तार पूर्वक बताई जा रही बातों को सुना। इंडी गठबंधन सरकार में वसूली एक प्रमुख राजकीय धंधा बीजेपी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने इंडी गठबंधन पर निशाना साधा और कहा है कि भ्रष्टाचार का पर्याय बन चुकी इंडी गठबंधन सरकार में कमीशन खोरी और वसूली एक प्रमुख राजकीय धंधा बन गया है। मुख्यमंत्री से लेकर बड़े बड़े अधिकारियों और मंत्रियों तक की इसमें भारी संलिप्तता देखी जा रही है। उन्होंने अपना सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा है कि जहां एक और राज्य सरकार के संरक्षण में चोरों, डकैतों और लुटेरों द्वारा Jharkhand की जनता को लूट कर भय का वातावरण तैयार किया जा चुका है, वहीं दूसरी ओर इंडी गठबंधन के नेताओं, मंत्रियों और अधिकारियों के द्वारा कभी टेंडर के नाम पर तो कभी जन कल्याणकारी योजनाओं के नाम पर तो कभी सुरक्षा देने के नाम पर तो कभी केंद्र सरकार द्वारा भेजे जा रहे अनाज देने के नाम पर Jharkhand को लूटा जा रहा है। पिछले पाँच सालों में देश में या राज्य में भ्रष्टाचार का कोई ऐसा दस्तावेज नहीं है जिसमें Hemant Soren का नाम उनके भ्रष्टाचार के लिए सुनहरे अक्षरों में ना लिखा गया हो। शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार एवं अन्य सुविधाओं में Jharkhand भले ही पिछड़ रहा हो, पर Hemant Soren जी ने भ्रष्टाचार का सहारा लेकर राज्य का नाम जरूर भ्रष्टाचार की श्रेणी में अव्वल दर्जे पर लाकर रख दिया है। कांग्रेस विधायक के विवादित बयान पर भड़की सीता सोरेन। Jharkhand विधानसभा चुनाव का ऐलान होते ही उम्मीदवार भी एक दूसरे पर आक्रामक नजर आ रहे हैं। जामताड़ा से इस बार बीजेपी ने सीएम Hemant Soren की भाभी सीता सोरेन को मौका दिया है। इधर इंडिया गठबंधन की ओर से कांग्रेस के मौजूदा विधायक इरफान अंसारी को ही एक बार फिर यहां से टिकट दिया गया। इसी बीच इरफान अंसारी ने सीता सोरेन के खिलाफ विवादित बयान देकर नया बवाल खड़ा कर दिया है। दरअसल उन्होंने मीडिया से बात करते हुए सीता सोरेन को रिजेक्टेड माल बता दिया है, जिसके बाद से बीजेपी और खुद सीता सोरेन उन पर हमलावर हैं। सीता सोरेन ने उनसे माफ़ी मांगने की मांग की है। सीता सोरेन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इरफान अंसारी का वीडियो शेयर किया है, जिसमें वह मीडिया से बात करते नजर आ रहे हैं। इसमें सीता सोरेन को रिजेक्टेड माल बोलते भी नजर आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि यह वीडियो कल नामांकन दाखिल करने के बाद मीडिया से बातचीत के दौरान का है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.